देखिए मुख्य रूप से बील संतोष के निजी जुकाओ की वज़े से महेश तेंगिनाकाई को मेरी सीट से टिकेट मिला है पिछली बार भी वो ऐसा करना चाहते थे लेकिन अंत में वो कैंसल हुआ महेश को टिकेट दिलवाने में बील संतोष की दखलंदाजी रही है महेश तेंगिनाकाई को टिकेट दिया गया लेकिन यहां यह सवाल उठता है कि उनसे जादा वरिष्ट कई लंगायत नेता हैं उनको क्यों टिकेट नहीं दिया गया महेश तेंगिनाकाई बील संतोष के मानस पुत्र हैं ये पूरी घटना ये दर्शाती है कि बील संतोष के निजीर उजहान की वज़े से ये सब हुआ यहां हम हमेशा कहते हैं कि पार्टी पहले है और व्यक्ति बाद में जबकि यहां बील संतोष के मुताबिक पार्टी दूसरे नंबर पर है किसी व्यक्ति का उनके प्रती समर्पन पहले नंबर पर आता है उनकी वज़े से करनाटक में ये सब हो रहा है करनाटक में पूरी पार्टी ढह रही है लिंगायत समाज के लोग इन सारी घटनाओं से बहुत आहत हुए है इनसे पूरे राज्य में राजनिती प्रभावित हो रही है मेरे परिवार के किसी सदस्य को टिकेट देने की बाद में आई ये दुरप्पा ने भी जब केजेपी बनाई थी तो किसका नाम लिया था ये सब को पता है